Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में Delhi Police constable 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। आज 29 नवंबर 2023 को हम 3rd shift का एनालिसिस कवर करेंगे। इससे पहले हम आपको 1st shift और 2nd shift दोनों शिफ्ट का एनालिसिस काफ़ी अच्छे तरीके से सारे के सारे क्वेश्चनों के साथ में हमने कवर आपको करवाया है। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इन वीडियोज़ को जरूर से देखिएगा, क्योंकि आज हमने काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चन कवर आपको करवा दिए हैं। क्लियर है? और अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो के PDF फाइल आपको मिले तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। इससे पहले कि जितने भी PDF है हमने सारे टेलीग्राम पर अपडेट कर दिए, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। साथ ही हमारी एप्लीकेशन भी है, इसको अगर डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। क्लियर है गाइज? आपका भी आगे आने वाले किसी भी दिन एग्जाम में, किसी भी शिफ्ट में, तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर से व्हाट्सअप करिएगा ताकि हम आपको 110% सटीक एनालिसिस दे पाएँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। जीके करंट अफेयर का हमारा पहला क्वेश्चन है, बिहू किस राज्य का लोकनृत्य है? सही जवाब रहेगा असम का। बिहू जो है ये असम राज्य का लोकनृत्य है। देखिए, लोकनृत्य एक ऐसा नृत्य है जो लोगों द्वारा विकसित किया जाता है, जो एक निश्चित क्षेत्र या देश के लोगों के जीवन को दर्शाता है। सभी जातियां नृत्य लोक नृत्य नहीं होते हैं। क्लियर है? सभी जो जाति नृत्य होते हैं ये लोक नृत्य नहीं होते हैं। बिहू जो नृत्य है असमिया संस्कृति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और यहाँ बिहू त्योहार से संबंधित है। हु जो महोत्सव है असम में 3 बार मनाया जाता है। यह मध्य अप्रैल, मध्य जनवरी, जो कि बिहू नाम है इसका, बिहू, बिहू जो महोत्सव है ये 3 बार असम में मनाया जाता है, मध्य अप्रैल में, मध्य जनवरी में और अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में। यानी कि अगर क्वेश्चन इसी तरह से आपसे बने कि बताइए असम में जो बिहू त्योहार है असम का, ये असम में कितनी बार मनाया जाता है, तो आपका आंसर होना चाहिए 3 बार। हो सकता है कब कब पूछ लिया जाए, अप्रैल, जनवरी और अक्टूबर। बिहू जो नृत्य है इसका आविष्कार असम के बोडो कचारी आदिवासी समुदाय ने किया था। अगला क्वेश्चन है, सुजाता महापात्रा किससे संबंधित है? सही जवाब रहेगा ओडिसी नृत्य शैली से संबंध है इनका। यानी कि सुजाता जो महापात्रा है ये ओडिसी नृत्यांगना है और गुरु है। तो सुजाता महापात्रा एक प्रसिद्ध ओडिसी नृत्यांगना और गुरु है जिन्होंने ओडिसी नृत्य शैली में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। वह अपने सुंदर आंदोलनों, जटिल फुटवर्क और भावनात्मक अभिव्यक्तियों के लिए मानी जाती, जानी जाती हैं, जो ओडिसी नृत्य की विशेषता है। अगला क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 300 ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। संपत्ति के अधिकार को 44वां जो संशोधन अधिनियम था 1978 का, इसके द्वारा बयान द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से इसको हटा दिया गया है संपत्ति के अधिकार को। इसे संविधान के भाग 12 में अनुच्छेद 300 ए के तहत कानूनी अधिकार बनाया गया है। इसीलिए वर्तमान में केवल 6 मौलिक अधिकार देखने को मिलते हैं। और अनुच्छेद 19 ने सभी मौलिक जो सभी नागरिकों को संपत्ति के अधिग्रहण, धारणा और निपटान का अधिकार प्रदान किया, जबकि अनुच्छेद 31 में यह प्रावधान है कि कोई भी व्यक्ति कानून के अधिकार से अपनी संपत्ति बचाने से वंचित नहीं होगा।
अगला क्वेश्चन है, चिन्ना स्वामी किससे संबंधित है? सही जवाब रहेगा। देखिए चिन्ना स्वामी जो है, यहाँ पर एग्जैक्ट ऑप्शन हमें नहीं मिले हैं कि ये स्टेडियम वाला चिन्ना स्वामी पूछा है या किसी व्यक्ति विशेष के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन दिला दिया था आपसे। बाकी हमें व्यक्ति विशेष वाला यहाँ पर हमें थोड़ा सा देखा तो नहीं मिला है, इसलिए हमने यहाँ पर स्टेडियम ही डाल दिया है, क्योंकि यहाँ से ज़्यादातर पॉसिबिलिटी यही है कि क्वेश्चन आपका स्टेडियम से होगा। चिन्ना स्वामी जो स्टेडियम है ये किससे संबंधित है? क्रिकेट मैदान है ये आपका। चिन्ना स्वामी एक क्रिकेट मैदान है जो बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। पहले इसका नाम कर्नाटक राज्य क्रिकेट एसोसिएशन मैदान था और यह मैदान जो है बेंगलुरु के केंद्र में है और इसे कब्बन उद्यान और क्वींस मार्ग, कब्बन और एमजी मार्ग से घेरा गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य की पुरुष साक्षरता दर जो है सर्वाधिक है? सही जवाब रहेगा केरल की। केरल की जो पुरुष साक्षरता दर है यह है छियानवे दशमलव एक एक प्रतिशत। भारतीय जनगणना 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार केरल की साक्षरता दर चौरानवे प्रतिशत है। केरल की पुरुष साक्षरता दर सबसे अधिक है। देखिए चौरानवे प्रतिशत के साथ में केरल सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य है। पुरुष साक्षरता यहाँ की है छियानवे दशमलव एक एक प्रतिशत और जबकि महिला जो साक्षरता है यह है बानवे दशमलव जीरो सात प्रतिशत। केरल की कुल साक्षरता दर चौरानवे प्रतिशत है, जो भारत में औसतन साक्षरता दर बहत्तर दशमलव नौ आठ से अधिक है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या में कितनी वृद्धि हुई है? तो एक दशमलव छह चार प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर जो है ये एक दशमलव छह चार प्रतिशत है। और वहीं अगर अपन बात करें कि देश की दस की विकास दर क्या है 2011 के अनुसार, तो यह है सत्रह दशमलव सात प्रतिशत। क्लियर है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की वयस्क साक्षरता दर कितनी है? चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना का हिस्सा था या किस पंचवर्षीय योजना से संबंध रखता है? पांचवी योजना आपका करेक्ट आंसर रहेगा, पांचवी पंचवर्षीय योजना। पांचवी जो पंचवर्षीय योजना था इसका टर्म था 1974 से 78 तक ये चली थी। इंदिरा के राजनीतिक विरोधियों ने इंदिरा हटाओ का नारा दिया, लेकिन इंदिरा ने इसे गरीबी हटाओ के रूप में दोहराया और इस नारे का काफी प्रभाव पड़ा। इंदिरा को अब कई लोगों द्वारा भारत के रक्षक के रूप में देखा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंचवर्षीय योजना में कौन सा सही और कौन सा गलत है? इस तरह से कथन वाला आपको क्वेश्चन दे रखा था। आप सभी को बताइए कथन वाले जो क्वेश्चन है उनका आंसर दे पाना इतना ज़्यादा पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि ऑप्शंस याद आपको नहीं रह पाते हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें हमने डाली। देखिए पहली पंचवर्षीय जो योजना थी ये हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, दूसरी पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी और तीसरी जो पंचवर्षीय योजना थी ये गाडगिल योजना आपका इसका बोला जाता है। तो इन तीनों को आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, हरिसेन किस भाषा के कवि है? सही जवाब रहेगा संस्कृत के। हरिसेन चौथी शताब्दी के एक संस्कृत कवि, पूजावादी और सरकारी मंत्री थे। वह समुद्रगुप्त के दरबार में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे।
अगला क्वेश्चन है, कालिदास द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई? सही जवाब रहेगा अभिज्ञान शकुंतलम। कालिदास द्वारा अभिज्ञान शकुंतलम पुस्तक लिखी गई। अभिज्ञान शकुंतलम को कालिदास ने लिखा था और यह कालिदास के कार्यों में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। कालिदास के कुछ महत्वपूर्ण नाटक है विक्रमोर्वशी, मालविकाग्निमित्रम और शकुंतला। तो इन इनको भी और देख के जाइएगा क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? ये क्वेश्चन इस तरह से भी हो सकता है या ये क्वेश्चन और बड़ा हो सकता है, यानी कि लंबा चौड़ा क्वेश्चन आपको दिया होगा, उसमें बेसिकली आंसर आपका यही आएगा गोपाल कृष्ण गोखले। क्लियर है? तो अब देख लीजिएगा किस तरह का क्वेश्चन था। गाइस देखिए, हूबहू आपके जो एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए वो तो पॉसिबल नहीं है उस पैटर्न के साथ में बता पाना, क्योंकि आप सभी भी एग्जाम देने कभी ना कभी गए होंगे या हुआ होगा या फिर आपका आगे होने वाला एग्जाम, तो आपको भी पता होना चाहिए कि एग्जैक्ट पैटर्न तो आप अंदर से आके बाहर नहीं बता पाएंगे हमको कि क्या क्वेश्चंस का एग्जैक्ट यही सौ परसेंट सटीक है। क्लियर है? तो सेम पैटर्न नहीं मिल पाता है, आप सभी को बताइए, किसी किसी क्वेश्चंस पे मिल जाता है जो इजी रहते हैं, बट जो टफ रहते हैं उनमें पैटर्न नहीं मिल पाता है। तो आप चीज़ों को थोड़ा समझा करें, उससे ही हम आपको पैटर्न जो भी हो, बट डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये जो डिटेल आपके लिए लेकर आ रहे हैं ना हम, इस डिटेल से आ रहे आपके सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाते हैं, यानी कि ये जो क्वेश्चन है पूरा वो आपका कवर इसी डिटेल में से हो जाता है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। वहाँ एक भारतीय उदारवादी राजनीतिज्ञ थे, यानी एक राजनीतिक नेता और समाज सुधारक थे। गोपाल कृष्ण गोखले कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे। वे सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक थे और 1907 के सूरत विभाजन के बाद वहाँ उदारवादी वर्ग के नेता थे। गोखले अपने प्रारंभिक वर्षों में गांधी के गुरु थे। अगला क्वेश्चन है, एम के गुजराल साहब की पुस्तक कौन सी है? तो matters matters of descriptions and autobiography ये पुस्तक है इनकी, किनकी? गुजराल साहब की, यानी कि इंद्र कुमार गुजराल इनका पूरा नाम है, ए के गुजराल शॉर्ट फॉर्म है इनकी नाम की। पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल ने matters of descriptions and autobiography नामक नाम की आत्मकथा लिखी थी और यह आत्मकथा किसी भी पूर्व प्रधानमंत्री, भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा लिखी गई एकमात्र आत्मकथा थी, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, सी डबल ई का पूरा नाम, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया, क्या वर्ड दे रखा था। तलवारबाजी से किसका संबंध है, ये क्वेश्चन बना है भवानी देवी, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तमिलनाडु की भवानी देवी ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय फेंसर को इंडियन फेंसिंग एसोसिएशन द्वारा सम्मानित किया गया। 27 वर्षीय भवानी ने समायोजित आधिकारिक आधिकारिक रैंकिंग ए ओ आर पद्धति के माध्यम से टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया। क्लियर है, भवानी देवी तलवारबाजी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट के एक ओवर में कितनी गेंदें होती हैं? सही जवाब रहेगा छह गेंदें। क्रिकेट के एक ओवर में, क्रिकेट में एक ओवर में छह गेंदें होती है। इसके अलावा जितनी भी नो बॉल होती हैं उतनी और गेंदें डाली जाती हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में उन्नीस अस्सी के बाद से ही एक ओवर में छः गेंदे जो है गेंदों का चलन शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, चाय की खेती के लिए कौन सा राज्य प्रसिद्ध है? सही जवाब रहेगा असम। असम भारत का सबसे बड़ा चाय उत्पादक राज्य है, इसके बाद में पश्चिम बंगाल का नंबर आता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, किस संशोधन से मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? सही जवाब रहेगा इकसठवें संशोधन के तहत। भारत में इकसठवें संशोधन संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस द्वारा मतदान की जो, जो आयु है यह 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है और यह अनुच्छेद 326 में संशोधन करके लागू हुआ है। यह जो विधेयक है 15 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को लोकसभा के द्वारा पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने शाहजहां द्वारा निर्मित मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरे को लूटा था? ये लूटा था नादिर शाह ने, यानी कि किस शासक ने शाहजहां द्वारा निर्मित मयूर सिंहासन कोहिनूर हीरा को लूटा था? तो ये किसने निर्मित करवाया था ये भी आपको यहाँ पर पता चल चुका है। नादिर शाह करेक्ट आंसर रहेगा। नादिर शाह जो था फारस के अफसरीद राजवंश का संस्थापक था। नादिर शाह एक ईरानी शासक था। सत्रह सौ तीस में फारसी शासक बना था ये, और नादिर शाह की सेना ने भारत के उत्तरी हिस्से पर हमला किया और मार्च सत्रह सौ उनचालीस में अपनी विशाल सेना के साथ में दिल्ली पर इसने हमला कर दिया और बेसिकली जो मयूर सिंहासन है और कोहिनूर हीरा है इसको लूट लिया। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन से राज्य थे? सही जवाब रहेगा जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर की चेनानी नासरी सुरंग जो है ये भारत की सबसे लंबी सुरंग है। इस सुरंग की जो लंबाई है करीबन नौ दशमलव दो मीटर है, किलोमीटर है, माफ कीजिएगा, नौ दशमलव दो किलोमीटर। और ये जो सुरंग है बेसिकली जम्मू कश्मीर में, और यह सुरंग एशिया की सबसे लंबी सुरंगों में से एक है। इस सुरंग के खुलने के बाद श्रीनगर और जम्मू के बीच का जो रास्ता है सिर्फ दो घंटे में पूरा हो जाता है। तो ये क्वेश्चन बेसिकली आपसे पूछा गया है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है रवि शास्त्री से रिलेटेड क्वेश्चन था आपका, रवि शास्त्री रणजी में किस राज्य की टीम के कप्तान थे? क्लियर है? ऑप्शंस क्या थे एग्जैक्ट नहीं मिल पाया, आप बताइएगा क्या कमेंट आपके। इसके अलावा कोशिका से संबंधित कौन सा कथन सत्य है, इस तरह से भी क्वेश्चन बना था और आंसर था उसका कोशिका सभी ज्ञात जीवों की मूल संरचनात्मक, कार्यात्मक और जैविक इकाई है, ये इसका सही था। और भी थे तीन और ऑप्शन, वो गलत थे, ये सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 2023 में पद्मश्री से किसे मिला है, किसे सम्मानित किया गया, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया। तो राष्ट्रपति ने साल 2023 में 106 पद्म पुरस्कारों की मंजूरी दी थी, इसमें इक्यानवे पद्मश्री जो है पुरस्कार थे। तो यहाँ तो इक्यानवे थे, अब ये बता पाना पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि इतने सारे लोगों को मिला है, ऑप्शंस भी हमें नहीं मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, आगा खां का संबंध किस वाद्ययंत्र से है? तो आगा खां एग्जैक्ट ये नाम कुछ और होगा, यहाँ पर आगा खां नहीं होगा। क्लियर है? हम इनसे रिलेटेड जितने भी नाम है आपको कवर करवा दें। अली अकबर खान का जो संबंध है ये सरोद वादक से है। उस्ताद सुल्तान खां का संबंध सारंगी से है। अली अहमद हुसैन सहनाई वादक है और साबिर खान अल्लाह रक्खा खान ये जो है तबला वादक है। इनमें से पूछा गया हो तो ठीक है, नहीं तो आप कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा। बाकी ये आगा खान शायद नहीं था।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से द्विस्थापन अभिक्रिया कौन सी है? तो सोडियम सल्फेट के साथ बेरियम क्लोराइड का विलयन, ये द्विविस्थापन अभिक्रिया है। इसके अलावा अनुसूची से क्वेश्चन बना है आपका, राज्यपाल से रिलेटेड भी क्वेश्चंस बने जो कि एग्जैक्ट हमें नहीं मिल पाए हैं। जितने भी यहाँ पर मिले थे हमने सारे के सारे आपको कवर करवाने में आपकी हेल्प की है। क्लियर है? तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें। आइए कंप्यूटर के क्वेश्चंस कवर कर लेते हैं। पेस्ट करने के लिए कौन सी कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो कंट्रोल प्लस वी। गाइज ये शॉर्टकट कीज जो है, जैसे कि कंट्रोल पेस्ट, कॉपी पेस्ट है ना, इस तरह की जो भी है कंट्रोल सेव करने की, कॉपी करने की, पेस्ट करने की, कट करने की, ये सारी आप अच्छे से पता होगा आई थिंक आपको। प्रिंट करने की है ना, और प्रिंट प्रीव्यू के लिए कौन से शॉर्टकट किए हैं, तो ये सारी जो शॉर्टकट की है इजी इजी वाली वो ही आपकी ज़्यादातर पूछी जा रही है, तो इनको आप अच्छे से देखकर जाए। इंटरनेट से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है, M S Excel three sixty five से क्वेश्चन बना है और एम एस वर्ड का थ्री सिक्सटी फाइव से भी क्वेश्चन आपका बना है। इसके अलावा मैथ्स में बात करें, L C M H C F आपका पूछा गया, लाभ हानि से आपके क्वेश्चंस बने, क्षेत्रमिति से क्वेश्चंस बने, परसेंटेज से क्वेश्चंस पूछा गया, बोर्ड मास से क्वेश्चन बना है और गोला वाला क्वेश्चन भी आपका बना है। इसी के साथ में रीजनिंग में आकृति आपकी पूछी गई है, कोडिंग डिकोडिंग से आपका क्वेश्चन बना है, मिरर इमेज से क्वेश्चन बना है, सीटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन बना है और पांच से क्वेश्चंस बने हैं। यानी कि यहाँ पर हमने मैथ्स का आपको कवर करवा दिया, रीजनिंग का आपको कवर करवा दिया, कंप्यूटर का कवर करवा दिया और जीके और जीएस का भी आपको हमने कवर करवा दिया है। यानी कि अगर मान के देखिए तो हम हमने सभी पांच चारों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आपको कवर करवा दिए हैं और हमने आपको फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड यानी तीनों शिफ्ट के वीडियोस भी आपको दे दिए हैं आज, और काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चन आज पता आपको चल चुके हैं। तो इनका सभी का अगर आप मिलाकर देखेंगे गाइस तो आज का जो पैटर्न है कि शोर जाता है, आप अच्छे खासे तरीके से देख सकते हैं। आपने आई थिंक पहले वाले वीडियोस भी देख लिए होंगे तब आपको आइडिया काफ़ी हद तक लग चुका होगा। क्लियर है? पैटर्न जो जिस तरफ जा रहा है उसी के अकॉर्डिंग तैयारी करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल ये रहेगा। और इस वीडियो की PDF आपको कहाँ पर मिलेगी? टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम के साथ साथ एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। क्लियर है? एप्लीकेशन और टेलीग्राम दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दी गई है। इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। क्लियर गाइस, मिलते हैं हमारे कल के 1st shift के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।